दो दिनों का सपोर्ट फैस्टो जो जिसकी शुरुआत हजज गिंटी उट्टूरा में हुई और आज इसका आखरी दिन है डिप्टी सियो बरामला हमारे साथ इस वकद बातचीत करने के लिए मुझूद है जोके मैं माने खुसूस याने की चीफ गैस्ट तोर पर यहां पर आई थे सबसे पहले सर आफका खरमक्द में हमें बताईए क्या लगता है आफको इन प्रोग्रम उसे सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहां आ कर के इसको प्रोग्राम है इसको आपने अकावर किया है तो मैं सबसे पहले अपने जो यहां के प्रिंस्पल साहब है उनका शुक्रिया इस लिहाँ से करना चाहूं कि कल यह हमारे स्यूस आफस में आये थे खुद स्यूस आपको इन्वाइट करने के लिए कि हमारे यहां प्रोग्राम वहárias औरहा रहां तो आप का आना लाज़मी है पर किसी और मुस्री प्रिंस्प्ल्री की वेज़ें से अपको इननका शुक्रिया आदा करता हूँ कि उन्हें मुझे यहां ड्रेक्ट किया यहां आकार कि मेरे पास अलफाज ही नहीं है कि मेरा दिल कितना खुश हुआ कि ये बच्चे जो हैं कलस्टर की ये अपने स्कूल तक ही मैदूद नहीं रही बलके प्रिंस्पुल साब के जो अफोर्ट्स हैं तो ये बहुत अच्छे अफोर्ट्स नहीं किये हैं हम अमयद करेंगे कि इनसे सबक सीके और लोग जो हैं हमारे और जो कलस्टर्स हैं वो भी इसी तरह से अवैंड करवाएंगे तांकि बच्चों को एक दूसरे स्कूल के साथ इंटरेक्ट करने का बच्चे को बच्चे के जहन को जानने का और ये एक स्पोर्ट्स जो है हमारे बच्चे जो हैं ये टैलेंट है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन इस टैलेंट को अभारने के लिए प्लेट फार्म चाहिए तो इन्होंने एक प्लेट फार्म दिया और हम यहीं हमेद करेंगे कि आगे से भी इसी तरह से कोश्च करेंगे ताकि स्यादा से ज़्यादे बच्चे जो हैं क्योंकि आप देख रहे हैं कि हमारा महाश्य में कुछ ऐसी चीज़ें एंटर हो गई है जो हमें पीसे की तरफ ले रहे हैं तो बच्चों का ज्यादा से ज्यादा जहाँ जब स्पोर्ट की तरफ जाएगा तो वो उन चीजों से उनको दूरी मिलेगी और इधर का स्टाफ और खासकर के फिजिकल वाले और सर का अपना स्टाफ सर की अपनी मेहन जो है वो रंग लाई है इस समय के साथ कि आगे से भी य इन्होंने कलस्टर लेवल पर किया अगले साल अगर इने मौका मिला तो यह इंटर कलस्टर करेंगे और उससे ज्यादा जो है इससे पहले भी हमने देखा कि कलस्टर लेवल के जो एक्जाम है जाहे हम नीट जही जिस तरी के से एक्जाम होते हैं इंटरंस एक्जाम वैसे स से इनकी तारिफ कर सको क्योंकि जो वो इनिशेटियू ने लिया वो एक बच्चे को पहले से घिन दिखाया कि आने वाले जो आप का कैरियर जो है कि क्यों क conditioning बच्चों को पर्पेर किया को एक बड़ा अच्छा इनिशेटिY था और मेद है कि बागी लोग भी इस इस तरह से ऐसे इनिशेटियूस ले करके, यह बचे जो हैं, बचे हैं तो हम हैं, बचे नहीं तो हमारा भी वजूद कहा हैं, इसलिए हमने बच्चों को जितना हो सके, इतना इनकी नशन्दमा के लिए, इनकी पढ़ाई के लिए, क्योंकि आगे आने वाला जो समय है, वो कम् भी है अमेद करेंगे कि टीचर इससे ज्यादा से ज्यादा महानत करेंगे ताकि इन बच्चों में जतना भी छुपा हुआ हिड़न टैलेंट है उसको भाहर लाने की कोश्च करेंगे शुक्रिया अब दो शुक्रिया थैंक्यू प्रिंस्पल साथ का खोद बहुत शुक्रिया यहां रुजू किया और इनकी एफोर्ट्स जो हैं अमेद करूंगा कि बागी लोग भी सबक्सी के इस तरह से ऐसे एफोर्ट्स करेंगे ताकि बच्चों को ज्यादा से ज्यादा प्लेट फारा में लेए शुक्रिया थैंक्या हमारे साथ टिप्टी चीफ एजुकेशन बा बारमला